जै भीम मंच पे आसीन मेरे कैबिनेट कुलेग सौरब भारदवाज जी दिल्ली की महापौर शली अबराय जी भी भाईयों, बहनों, माताओं, बुजुर्गों सब लोगों को मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम आज हम बाबा साब अमबेडगर का जन्म दिवस मनाने के लिए कत्रित हुए हैं भारत ने बहुत बड़े-बड़े लोगों को जन्म दिया लेकिन मैं समझता हूँ कि बाबा साब अमबेडगर शायद हमारे भारत इतिहास का सबसे बड़ा चमकता सितारा है उनके जीवन को आप जितना पढ़ो उतना लगता है कि यार ये कैसे हो सकता है ऐसा आदमी कैसे हो सकता है जो आदमी एक मामूली से मध्यपरदेश के गाउं में इतनी गरीबी में इतने छुआ छूट से निकल के भारत का लौ मिनिस्टर बनता है और दुनिया का सबसे बहतरीन समविधान लिखता है ये सफर कोई आदमी कैसे तै कर सकता है और उनके जीवन के संघर्ष को मैं जितना जितनी बार पढ़ता हूँ उतना मुझे यकीन नहीं होता कि ऐसा व्यक्ति भी कभी इस देश के अंदर पैदा हुआ था और उसने इतना कुछ हासिल किया एक गरीब परिवार में पैदा हुए बहुत गरीब था उनका परिवार घर में खाने को नहीं थे कई बहन भाई थे और छुवा छूट इतनी ज़ादा थे उन दिनों में कि स्कूल में जाते थे अपना टाट लेके क्लास के बाहर बिठा दिया जाता था बाकी बच्चों के साथ नहीं बैठने दिया जाता था क्लास के बाहर बिठा देते थे अब टीचर अंदर पढ़ा रहा है वो क्लास के बाहर बैठे है क्लास के बाहर कितना सुन रहा है कितना नहीं सुन रहा मैं समझता हूँ आज का अगर महौल होता तो माबाब कहते हैं चोड़ पड़ाई कुछ काम धंदे में लग जा बेकार में अपना टाइम क्यों खराब कर रहा है की नहीं है क्लास के बाहर बिठा देते पानी पीना होता तो वो चपरासी ऊपर से यूँ ग्लास डाल के उनको पानी पिलाता था और उन्होंने कहीं लिखा हुआ है कि जिस दिन चपरासी नहीं आता था उस दिन पानी नहीं मिलता था नो पीन, नो वाटर वो भी उन्होंने अपना एक चैप्टर लिखा हुआ है कि नो पीन, नो वाटर जिस दिन चप्रासी नहीं आता था उस दिन पानी नहीं मिलता था पीने को पर वो पढ़ाई करते गए, करते गए, करते गए में तो को तुछ ताज़ब होता है कि वो एक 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 क्लास नहीं तो अगर ordinary कोई आदमी होता तो वो तो पड़ाई छोड़ चाड़के और अपना किसी काम दंदे में लग जाता है और वहां से फिर वो बॉंबे गए बॉंबे में Dolphinstone School में गए फिर College में गए और 1913 में कॉलंबिया युनिवस्टी पहुँच गए को framework को पता है कि अमरीका के अंदर एक बहुत बड़ी कॉलंबिया युनिवस्टी का आज के जमाने में तो 1913 में मध्य परदेश के छोटे से गाउं के गरीब लड़के को पता कैसे चला कि कोई कॉलूम्बिया इनिवस्टी है उनको फॉर्म कहां से मिला मैं तो यही ताजिब करता हूं उनको फॉर्म किसने दे दिया कहां से मंगाया उन्होंने फॉर्म सोच के देखो आप अभी तो गहने को उन्हें लेकिन सबूर्म के उस बस बच्चे पता कैसे चला 1913 मतलब इस साल की उमर के अंदर 22 साल की उमर में उस लड़के को पता कैसे चला कि अमरीका के उन्दर को उन्यूर्स टेम बरते हैं उनको क्या आदमी धायार ऐसे धोड़ी दुनिया उनके दिबानी हो र पではने मारे देश का सम विधान लिखा उसमें सारी चीजें उन्होंने डाली कि सबसे ज्यादा तवज्जु उन्होंने शिक्षा को दी आगे बार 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 उनकी जितनीились टीचिंग्स हैं, उनकी जितनी भी राइटिंग्स हैं, उनको जितनी बारा पढ़ो, हर जगे वो यही एक संदेश देते हैं, कि अगर हमें अपने समाज को आगे बढ़ाना है, अगर हमें अपनी गरीबी दूर करनी है, अगर समानता का अधिकार सब को देना है, तो एक ही ची हैं लोग बातें बहुत होती हैं लेकिन असली शिक्षाय और जब से मैं राजनीती में आया हूं दिल्ली के अंदर हमने सरकार संभाली है ये चीज मैंने भी महसूस करिये कि शिक्षा किसी भी परिवार को पूरी तरह से बदलने के लिए कितना बड़ा रोल अदा करती है हमार पस दिल्ली सरकार में एतने उधारन हैं इतने उधारन हैं दिल्ली सरकार के सरकारी स्कूलों का पहले बहुत बुरा हाल था बहुत ज़दा राजनीती में आने के पहले मैं इंजियो चलाया करता था सुन्दर नगरी की जुगियों के अंदर हम लोग काम किया करते थे मैं और मनिस सुधिया जी वहां हम देखते थे सरकारी स्कूलों का इतना जादा बुरा हाल होता था एक गरीब आदमी अपने बच्चे को भेजता था साल दो साल भेजने के बाद देखता था और पढ़ाई लिखाई तो कुछ है नहीं टाइम बरबाद कर रहा है उसको कहता था धंदे में लग जा कभी चाई की दुकान पे लग जा कभी कहीं लग जा कभी कहीं लग जा कई ऐसे एक बच्चा है उसके पिता जी बंबर हैं 12,000 रुपय महीना कमाते हैं उसके पिता जी उनका बेटा IIT रुड की में कंप्यूर इंजीनियरिंग में उसका दाखला हो गया IIT रुड़की में computer engineering में अगर उसका दाखला हो गया जब वो बच्चा चार साल के बाद अपनी engineering करके निकलेगा उसकी starting तंखा 3 लाख रुपे महीना होगी starting salary 3 लाख रुपे महीना होगी एक परिवार तो सुधर गया अब आप सोचों कि अगर हर परिवार के हर बच्चे को हम अच्छी शिक्षा दे दें किसी को doctor बना दें, किसी को engineer बना दें, किसी को और ये भी नौकरी भी नहीं, अब हम उनको business करना सिखा रहे हैं इसकोलों के अंदर, business करना सिखा दें, देश से गरीबी दूर हो जाएगी तो मैं जब भी कहीं जाता हूं, मैं किसी को ये नहीं कहता है, मैं तुमारी गरीबी दूर कर दूँगा मैं सब को ये कहता हूं, मैं तुमारे बच्चों को पढ़ा दूँगा, तुमारे बच्चे तुमारी गरीबी दूर कर देंगा मैं क्या दे दूँगा आपको लाक रुपे दे दूँगा दो लाक रुपे दे दूँगा दसलाक रुपे दे दूँगा अभी कितने दिन चलेंगे दसलाक रुपे में आज नी तो कल कल नी तो परसों पैसे खतम उसके बाद फिर वो ही गरीबी लेकिन अगर मैंने आपके गुण्डली थी बाबा साब अमड़ करने, उन्हीं के नक्ष कदम पर चल रहे हैं, पहले दिल्ली सरकार के स्कूल ठीक करें, अब दिल्ली के लोगों का प्यार था, विश्वास था कि उन्होंने हमें नगर निगम की भी जिम्मेदारी दीए, अब नगर निगम के भी स्कूल को अच्छा करेंगे एक चीज मैंने देखी है नगर निगम जो है वो आम आदमी की जिंदिगी के हर छोटे से छोटे पहलू को टच करता है तो दिली सरकार से भी ज्यादा नगर निगम जो है वो लोगों की जिंदिगी को छूता है अब नगर निगम की जिम्मेदारी लोगो उने दिये तो बहुत सारे काम करने हैं अपने को, लेकिन सबसे बड़ा काम करना है, सफाइ का, जिली को साफ करना है, जिली को चमकाना है, और वो सब को साथ लेके करना है, एक positive atmosphere create करना है अपने को, negativity खटम करनी है, पहले जो अभी मौजूद करमचारियां आप देखना इन्ही करमचा, यही करमचारी आपको साल-दू-साल के अंदर जादू करके दिखाएंगे, कमाल करके, माजिक करके दिखाएंगे यही लोग दिल्ली सरकार के अंदर मेरे को याद है जब हम लोग नग उसमें एंजियों में काम किया करते थे जुग्यों में काम करते थे तो सारे गालियां देते थे दिल्ली सरकार के टीचर्स को अरे पढ़ाती नहीं है टीचर्ज right आती नहीं आती ए तो पेड़ के नीचे बैटके स्वे이टर बनती रहती है ये कहते थे न, ये आम सुनने को मिलता था यही साथ हजार टीचर्स, दिल्ली सरकार के टीचर्स, किसी को नहीं बदला हमने आने के बाद, इन्होंने दिल्ली के अंदर शिक्षा करामती करके दिखा दिया, इन्हीं टीचर्स ने, ऐसा गजब का कमाल किया, रिजल्ट भी अच्छे आने लग गए, बच्चों के केरियर आज मैं, मैंने बहुत इंटरेक्शन किये दिल्ली सरकार के सरकारी स्कूलों के बच्चों के साथ, जब मैं बच्चों से बात करता हूँ ना, बच्चे स्कूल की तो तारीफ करते ही हैं, स्कूलों के अंदर इन्फरसक्चर बहुत अच्छा बना दिया, ये अच्छा कर दि आजी आपने स्कूल की बिल्डिंग अच्छी है। सबसे ज़ादा तारीफ दिल्ली सरकार के स्कूलों के बच्चे अपने टीचर्ज की करते है। हमारी वो टीचर वड़ी अच्छी है सरूए टीचरी करते हैं हमारी वो टीचर वड़ी अच्छी है सरूप हो बहुत महनत करती है सरूब उन्ही टीचर्ज ने कमाल करके दिखा दिया दिल्ली के सरकारी स्कूल आज यही सभी सफाई करमचारी आज यही M.C.D. के स्कूल टीचर्स, आज यही डॉक्टर्स, यही नर्सेज, यही M.C.D. के करमचारिया आप देखना है साल दो साल केंदर आपको कमाल ना करके दिखा दे तो, मैजिक ना करके दिखा दो. शांदार काम करते लिए, पॉजिटिविटी चाहिए, नेगिटिविटी खतम करनी है, जो नेगिटिव एट्मोस्फियर उसको खतम करके एक माहौल देना है, अन्त पंत में तो सब इनसान है ना, हर इनसान के यहां दिल धड़कता है, हर इनसान क्या चाहता है अपने के अंदर सकून चाहता है, आत्मा की शांती चाहता है, और आत्मा की शांती किस से मिलती है, अच्छे काम से मिलती है, अगर आपको अच्छा काम करने को मिल जाए, इससे बड़ी भगवान आपको कुछ दे नहीं सकता, अगर आपको ऐसा काम मिल जाए, जिस काम के अंदर आ सब्क्राइब करेंगे सोरभ बार्दाइजी ने मुझे प्रस्टाव भेजा है कि हमें साल में एक Model RWA Award स्थापित करना चाहिए जो RWA अच्छा काम कर रही है सारी RWA इसके बीच में Competition कराया जाए और Model RWA एक Best Park का Award होना चाहिए जो Park सबसे अच्छा है जो Maintain सबसे अच्छा हो हो उसका Park का Award Best सफाई करमचारी का Award हर Award में अलग-अलग Award में हर Award में एक Best सफाई करमचारी एक Best Sanitary Inspector और एक Best ASI का Award होना चाहिए इस तरह के कई सारे Awards Institute किये जाएंगे आज मुझे बहुत खुशी है मेरा पहला आज विजिट है Civic Center में आज आप सब लोगों के बीच में आके मुझे बहुत खुशी हो रही है अब आना जाना लगा रहा करेगा Thank you so much